गुड मॉर्निंग साथियों, Saraswati Career Point में आप सभी का स्वागत है। डेली Current affairs हमारा डेली सीरीज। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा लग रहा है और आपकी तैयारी भी बेहतर हो रही होगी। चलिए शुरू करते हैं आज का Current affairs. उससे पहले चैनल को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा ताकि उनका भी Current affairs और स्टैटिक जी के संबंधी जानकारी बढ़े। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का प्रश्न। उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये पुष्कर सिंह धामी जी बने हैं। ठीक है, पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के अगले मुख्यमंत्री होंगे। वह उत्तराखंड के सबसे युवा मुख्यमंत्री होंगे। पुष्कर सिंह धामी तीरथ सिंह रावत की जगह लेंगे। ठीक, उत्तराखंड की स्थापना 9 नवंबर 2000 को हुआ था। देहरादून राजधानी है और ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण है। पुष्कर सिंह धामी मुख्यमंत्री हैं और ये राज्य के ग्यारहवें मुख्यमंत्री बने हैं। ठीक, इनका घोषणा हुआ था तीन July 2021 को और चार July 2021 को इन्होंने शपथ लिया। बेबी रानी मौर्य राज्यपाल हैं। राघवेंद्र सिंह चौहान मुख्य न्यायाधीश हैं उत्तराखंड के। दो पड़ोसी राज्य हैं उत्तराखंड के, हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश, और दो पड़ोसी देश हैं तिब्बत, चीन और नेपाल। ठीक है, हरियाणा का थोड़ा सा जल सीमा से लगता है। उत्तराखंड के लोकसभा सीट पाँच, राज्यसभा के तीन और विधानसभा के इकहत्तर सीटें हैं। ठीक, कुछ झीलें देखें तो प्रमुख नैनीताल झील, डोडीताल झील, भीमताल झील, सातताल झील, राकसताल झील, मालाताल झील, देवताल झील, खुरपाताल झील, झिलमिल ताल झील, द्रोणसागर झील, गिरिताल झील, श्यामला ताल झील, रूपकुंड, सत ये सतोतलैया झील, नौकुचिया, गौरीकुंड, नंदीकुंड, खुरपाताल, ये सारे उत्तराखंड में स्थित हैं। जिम कार्बेट नेशनल पार्क या हेली नेशनल पार्क, ये भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है, उत्तराखंड में स्थित है। 1936 में इसकी स्थापना हुआ था। ठीक है, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी उत्तराखंड के नेशनल पार्क हैं। भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध, ये भागीरथी नदी पर बना है उत्तराखंड में। ठीक है, दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर है इसकी ऊंचाई है। उत्तराखंड में स्थित गंगोत्री, यहाँ से गंगा नदी निकलती है और यमुनोत्री से यमुना नदी निकलती है। नंदा देवी पर्वत उत्तराखंड में स्थित है, इसे किलर माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है। चिपको आंदोलन जो कि पेड़ों को काटने से बचाने के लिए किया गया था, यह उत्तराखंड राज्य के रैणी गांव से शुरू किया था और इसके जो प्रथम सूत्रपात या सूत्रकर्ता थे ये थे गौरा देवी। उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ था ये। पाकिस्तान का कौन सा शहर दुनिया का सबसे गर्म स्थान बना है? तो ये जैकोबाबाद। ठीक, पाकिस्तान से आ रही हवाओं ने भारत के कई राज्य तपा कर रख दिया है, लेकिन खुद पाकिस्तान में हालात और भी ज़्यादा ख़राब है। दुनिया में सबसे गर्म जगह बन गए पाकिस्तान का तापमान बावन डिग्री सेल्सियस तक जाने की आशंका है। इस हीट वेव का सबसे बड़ा शिकार पाकिस्तान के सिंध प्रांत का जैकोबाबाद बना है। पाकिस्तान एशिया महाद्वीप में स्थित है और इस्लामाबाद राजधानी है। पाकिस्तानी रुपया करेंसी है। चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान की स्थापना। इमरान खान प्रधानमंत्री हैं और आरिफ अलवी राष्ट्रपति हैं पाकिस्तान के।
भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा को रेड क्लिफ रेखा कहते हैं और भारत पाकिस्तान की सबसे लंबी नदी है सिंधु नदी, ठीक है। पाकिस्तान भारत के तीन राज्य की सीमा से लगता है, पंजाब, राजस्थान और गुजरात से। और भारत का क्षेत्रफल पाकिस्तान से चार गुना बड़ा है, यानी अधिक है। पाकिस्तान की संसद का नाम है नेशनल असेंबली और पाकिस्तान का मानक समय ग्रीनविच से पाँच घंटे आगे है और भारत का साढ़े पाँच घंटे, ठीक है। गुरु नानक देव जी जो सिख धर्म के पहले गुरु थे, इनका जन्म ननकाना साहिब पाकिस्तान में है। भारतीय सेना में चलता फिरता पुल साठ स्पैन ब्रिजिंग सिस्टम को शामिल किया गया। इसका निर्माण किसने किया? तो ये डीआरडीओ ने किया है। भारतीय सेना या इंडियन आर्मी को एक तरह का पुल मिल गया है, ये खास तरह का पुल पुल मिल गया है जिसका इंतज़ार सेना को काफ़ी दिनों से था। दस मीटर के ब्रिजिंग सिस्टम को सेनाध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे ने सेना में शामिल किया और इसका निर्माण डीआरडीओ ने किया है। यह ब्रिजिंग सिस्टम खासतौर पर पाकिस्तान की सीमा पर बहुत कम, बहुत काम आएगा, जहां कम चौड़ी नदियों, नालों और नहरों को पार करना होता है। इस सिस्टम की खासियत यह है कि इसमें पांच पुल जोड़े जा सकते हैं, यानी पचास मीटर तक की नदी को पार किया जा सकता है। DRDO defence research and development organisation या हिंदी में कहेंगे तो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। उन्नीस सौ अट्ठावन को स्थापना हुआ था। नई दिल्ली में मुख्यालय, जी सतीश रेड्डी अध्यक्ष हैं। सिंधु नेत्र उपग्रह ये डीआरडीओ ने विकसित किया है और देश की पहली स्वदेशी मशीन पिस्तौल एएसएमआई डीआरडीओ ने विकसित किया है। आकाश एनजी मिसाइल का सफल परीक्षण डीआरडीओ ने किया। एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम का सफल परीक्षण डीआरडीओ ने किया है। देश का पहल मतलब देश के पहले एयर ड्रॉप कंटेनर सहायक एनजी का सफल परीक्षण डीआरडीओ ने किया है। सीआरपीएफ के लिए बाइक एम्बुलेंस रक्षिता का विकास डीआरडीओ ने किया है। शांत मिसाइल का सफल परीक्षण डीआरडीओ ने किया है। स्वदेशी हाई स्पीड ड्रोन सह अभ्यास, ये अब स्वदेशी हाई स्पीड ड्रोन है अभ्यास, इसका सफल परीक्षण डीआरडीओ ने किया। ठीक है, कोविड नाइन्टीन के उपचार हेतु टू डी जी नामक दवा को किसने विकसित किया? तो ये टू डी जी दवा कोविड नाइन्टीन के लिए डीआरडीओ ने विकसित किया है। एक्सरे में कोविड नाइन्टीन बीमारी की मौजूदगी मौजूदगी का पता लगाने के लिए आत्मन सर्टिफिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी आत्मन एआई तकनीकी को किसने विकसित? तो ये आत्मन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तकनीकी को डीआरडीओ ने ही विकसित किया है।
अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस कब मनाया गया है? तो ये तीन जुलाई को। संयुक्त राष्ट्र सहकारिता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रत्येक वर्ष जुलाई के पहले शनिवार को अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाता है। वर्ष 1923 में सहकारिता दिवस का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया था। अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता सहकारिता दिवस मनाने का उद्देश्य दुनिया का ध्यान सहकारियों, सहकारी समितियों और उनके कार्यों की ओर आकर्षित करना है। सहकारी समितियाँ दुनिया भर में 280 मिलियन लोगों को रोज़गार देती है, जो दुनिया की नियोजित आबादी का 10 प्रतिशत है। अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस 2021 का थीम है, एक साथ बेहतर पुनर्निर्माण, रिबिल्ड बेटर टुगेदर। कुछ अन्य महत्वपूर्ण दिवस देखें तो 9 जून को विश्व प्रत्यायन दिवस बना, मनाया जाता है। Accreditation supporting the implementation of the sustainable development goals. ठीक, आठ जून को विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस मनाया जाता है और पंद्रह जून को विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस मनाया जाता है और विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस का थीम है एक्सेस टू जस्टिस। चौदह जून को विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है और इस बार का थीम है give blood and keep the world beating. ठीक, विश्व बाल श्रम निषेध दिवस ये बारह जून को मनाया जाता है और act now end child labour इस बार का थीम है। डब्ल्यू एच ने किस देश को मलेरिया मुक्त प्रमाणन से सम्मिलित किया है, मतलब सम्मानित किया है? तो डब्ल्यू एच ओ ने चीन देश को मलेरिया मुक्त प्रमाणन से सम्मानित किया है। ठीक है, तो मलेरिया मुक्त होने वाला देश है डब्ल्यू एच ओ द्वारा चीन। सत्तर साल के प्रयास के बाद चीन को डब्ल्यू एच ओ ने मलेरिया मुक्त प्रमाणन से सम्मानित किया है। चीन ने 1940 के दशक में सालाना बीमारी के 30 मिलियन मामले दर्ज किए हैं। डब्ल्यू एच ओ पश्चिमी प्रांत, माफ़ कीजिए, डब्ल्यू एच ओ पश्चिमी प्रशांत क्षेत्र में चीन पहला देश है जिसे तीन दशक से अधिक समय में मलेरिया मुक्त प्रमाणन से सम्मानित किया गया है। डब्ल्यू एच ओ सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को आरंभ किया गया। यह वर्तमान में सात अप्रैल को प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, यानी सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी। ठीक है, यह एक अंतर सरकारी संगठन है तथा सामान्यतः अपने सदस्य राष्ट्रों के स्वास्थ्य मंत्रालयों के सहयोग से कार्य करता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या विश्व स्वास्थ्य संगठन सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को स्थापना। जिनेवा स्विट्जरलैंड में मुख्यालय है। टेड्रोस एडनॉम महानिदेशक हैं। एक सौ चौरानबे देश वर्तमान में डब्ल्यू एच ओ के सदस्य हैं और डब्ल्यू एच ओ का दक्षिण पूर्व एशिया का मुख्यालय नई दिल्ली में है।
किस ई कॉमर्स कंपनी ने स्थानीय उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए सापसी ऐप को लॉन्च किया है? तो ये फ्लिपकार्ट ने। वॉलमार्ट के स्वामित्व वाली ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने सापसी नाम का एक नया एप्लीकेशन शुरू करने की घोषणा की है, जो लोगों की व्हाट्सएप और फेसबुक जैसे मंचों के ज़रिए अपने नेटवर्क में सामानों का पुनर्विक्रेता बनाने में मदद करेगी। इसमें कहा गया है कि उपयोगकर्ता अपने फ़ोन नंबर का इस्तेमाल कर सापसी ऐप पर पंजीकरण कर सकते हैं और अपने ऑनलाइन उद्यमिता सफ़र की शुरुआत कर सकते हैं। फ्लिपकार्ट भारत की ई कॉमर्स कंपनी है, पेरेंट कंपनी वॉलमार्ट है। 2007 में स्थापना हुआ था, बेंगलुरु कर्नाटक में इसका मुख्यालय है। सीईओ है कल्याण कृष्णमूर्ति, फ्लिपकार्ट के मालिक हैं सचिन बंसल और बिन्नी बंसल। उत्तर प्रदेश के नए पुलिस महानिदेशक कौन बने हैं? तो ये मुकुल गोयल। डीजीपी पुलिस महानिदेशक या डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, ये सब पुलिस के जो शीर्ष अधिकारी होते हैं राज्य में, उनके लिए उपयुक्त तो नाम है। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। वो योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हैं, बीजेपी पार्टी से। आनंदीबेन पटेल राज्यपाल हैं। गोविंद माथुर मुख्य न्यायाधीश हैं और एक्टिंग मुख्य न्यायाधीश हैं संजय यादव। उत्तर प्रदेश के राजकीय पशु भारत सिंह राजकीय पक्षी सारस, राजकीय फूल पलाश और राजकीय वृक्ष अशोक है। उत्तर प्रदेश माफ कीजिए, उत्तर प्रदेश की लोकसभा सीट 80, राज्यसभा इकतीस और विधानसभा के 404 हैं। एक पड़ोसी देश नेपाल है। आठ राज पड़ोसी राज्य हैं, यानी उत्तर प्रदेश की सीमा आठ राज्य से लगती है, तो वो आठ राज्य उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार से लगती है तथा एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है और कुल नौ राज्यों से इसकी सीमा लगती है। ठीक है, दिल्ली को मिलाने के बाद उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य देखे कर्मा, सैला, डट्ठी, ठडिया, घरकरही, चौलर, लठमार, दीवारी, घोड़ा, कार्तिक, धुरिया, राई, पाईडांडा, दीप, ख्याल, मयूर, झूला, चरकूला, जोगिनी, छपेली आदि। उत्तर प्रदेश के हवाई अड्डे देखिए, चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये लखनऊ में, लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा ये वाराणसी में, नोएडा अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा ये जेवर में, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के प्रमुख मंदिर देखते काशी विश्वनाथ मंदिर वाराणसी, प्रेम मंदिर वृंदावन और राम मंदिर अयोध्या में। किस राज्य की सरकार ने जन सहायक आपका सहायक ऐप, जन सहायक आपका सहायक ऐप को लॉन्च किया है? तो ये हरियाणा ने। ठीक, हरियाणा में पेपरलेस, फेसलेस और पारदर्शी शासन सुनिश्चित कर, करते हुए हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने ई गवर्नेंस से एम गवर्नेंस की दिशा में बढ़ते हुए जन सहायक आपका सहायक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। इस ऐप के माध्यम से गवर्नमेंट टू सिटीजन यानी जी टू सी और बिजनेस टू सिटीजन या बी टू सी सेवाओं की कहीं भी, कभी भी किसी को भी डिलीवरी सुनिश्चित होगी। हरियाणा राजधानी चंडीगढ़, मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री हैं बीजेपी से और सत्यदेव नारायण आर्य राज्यपाल हैं। रविशंकर झा मुख्य न्यायाधीश हैं हरियाणा के। हरियाणा राज्य के लोक नृत्य हैं फाग नृत्य, सांग नृत्य और छठी नृत्य, खोरिया नृत्य, धमाल नृत्य, डफ नृत्य, धूमर नृत्य और झूमर नृत्य। पाँच पड़ोसी राज्य हैं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पंजाब और हिमाचल प्रदेश। उत्तराखंड का थोड़ा जल सीमा लगता है, ठीक है। और हरियाणा की लोकसभा सीट दस, राज्यसभा सीट पाँच और विधानसभा सीट नब्बे हैं। हरियाणा के राष्ट्रीय उद्यान देखते हैं, कालेसर राष्ट्रीय उद्यान, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान, ये दोनों हरियाणा में है। हरियाणा में महाभारत का युद्ध कहाँ लड़ा गया था? तो ये हरियाणा का क्षेत्र आता है कुरुक्षेत्र, जो दिल्ली एनसीआर के अंदर आता है, ठीक है। और हरियाणा के किस शहर को भारत का मिलीनियम शहर कहा जाता है? तो ये मिलीनियम शहर गुरुग्राम को कहा जाता है। ताल ज्वालामुखी में विस्फोट की घटना घटी, यह ज्वालामुखी किस देश में है? तो ये फिलीपींस में है। ताल ज्वालामुखी दक्षिण पूर्वी एशिया के फिलीपींस देश के लुजोन द्वीप पर स्थित है। ज्वाला एक ज्वाला स्थित एक ज्वालामुखी है, ठीक है। यह ज्वालामुखी फिलीपींस का दूसरा सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। हाल ही में ताल ज्वालामुखी में भयंकर विस्फोट की घटना घटी है। ज्वालामुखी ज्वालामुखी के जो मुख होता है उसे क्रेटर कहते हैं। ज्वालामुखी का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी मतलब विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी ये किलाउआ है, हवाई द्वीप अमेरिका में है। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत माउंट कोटोपैक्सी है, ये इक्वेडोर में पड़ता है, दक्षिणी अमेरिका में। लंबे समय तक शांत रहे विस्फोट होने वाले ज्वालामुखी को प्रसुप्त ज्वालामुखी कहते हैं। बैरन द्वीप भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप है, अंडमान निकोबार में पड़ता है ये बैरन। विश्व का सबसे विशाल ज्वालामुखी है मोनालोआ, ये हवाई द्वीप में पड़ता है अमेरिका में। किस भारतीय फिल्म ने फ्रेम लाइन फेस्टिवल 2021 में बेस्ट शॉर्ट फिल्म का अवार्ड जीता है? तो ये सीर कोरमा ने। हाल ही में स्वरा भास्कर, शबाना आजमी और दिव्या दत्ता की शॉर्ट फिल्म सीर कोरमा को फिल्म फेस्टिवल में रिलीज किया गया है और बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में क्वालिफाइड करने के बाद सीर कोरमा फिल्म ने बेस्ट शॉर्ट फिल्म और ऑडियंस अवार्ड अपने नाम किया है।
तो साथियों, आज का Current affairs यहीं पे समाप्त होता है। कल एक नए सीरीज़ के साथ फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए गुड लक। ये हमारे नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री की कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, आप इसको पढ़ लीजिएगा और इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। और आपको जाते जाते एक खबर बताऊं, मुख्यमंत्री महालक्ष्मी किट योजना 30 जून 2021 को शुरू किया गया था, ठीक है। So good luck, have a nice day, आपका दिन शुभ हो।